हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ExamMantraStudy YouTube channel पे। तो आप सभी को बताना चाहता हूँ कि आप सभी को जो 15 अप्रैल को B.Ed का एंट्रेंस Exam होने वाला है, ठीक है, इसके विषय में आपको बताऊंगा कि ये आपका पेपर कितने नंबर का आएगा, कितने शिफ्ट में होगा और साथ ही साथ कौन-कौन से सब सिलेबस से आपके प्रश्न आएंगे, यानी कि आपके प्रश्न किस आधार पर पूछे जाएंगे। और इसके बाद जो और थोड़ा सा जानकारी होगी मैं आपको बताऊंगा कि अब आपके पास समय भी कम बचा है, यानी कि मुश्किल से दो हफ्ते का आपका समय बचा है। तो मैं आपसे आग्रह करता हूं अगर आप लोग एंट्रेंस Exam देने जा रहे हैं तो आप तैयारी अभी से बना लें, क्योंकि इस बार जो स्पर्धा होगी काफ़ी कठिन होगी। ठीक है, तो चलिए इसमें हम आपको संपूर्ण जानकारी देते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। साथ ही साथ मैं आपसे एक बात और बताना चाहता हूं कि अगर आपको जब 15 अप्रैल को पेपर होगा तो दोस्तों आपको क्या करना है, हम अपने इसी चैनल पे आंसर की इसकी प्रोवाइड कर देंगे। जैसे आपका पेपर फर्स्ट पाली और सेकंड पाली में जैसे पेपर होगा, मैं आपको तुरंत अपने चैनल के माध्यम से इसकी अनऑफिशियल आंसर की जारी करूंगा और दे दूंगा। इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी से और बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें, जिससे कि मैं आपको वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता चल जाए। साथ ही साथ मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आपके पास पेपर पहुँच आता है तो अगर आप चाहें तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं। मैं आपके पेपर देखने के बाद एनालिसिस करूंगा। अगर कोई मित्र भेज देते हैं या हमारे किसी कोई मित्र की आ जाता है तो ठीक है, अगर आप नहीं आ पाता है तो आप लोग हमें ज़रूर पंचानवे चालीस पंद्रह पचास तेईस पे हमें व्हाट्सएप के ज़रिए एक थोड़ा सा क्लियर दिखने वाली पिक के साथ आप पेपर भेज दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
लाल बटन को दबाएं और सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और लगातार नए नए लेटेस्ट वीडियो पाते।
तो दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि 15 अप्रैल को आप सभी का B.Ed एंट्रेंस Exam है। जी हाँ, आप सब जानते हैं कि 15 अप्रैल को आप सभी के लिए B.Ed एंट्रेंस Exam कराया जा रहा है, जो आपके लिए काफ़ी इस बार महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि अगर इस बार आप B.Ed नहीं कर पा रहे हैं तो अगले साल से 2020 से जो होगा ये B.Ed आप सभी का 4 वर्षीय B.Ed हो जाएगा, यानी कि ग्रेजुएशन के साथ साथ आपका B.Ed भी कोर्स हो जाएगा। अभी अगर आप कर लेंगे तो आपका 2 साल में 1 साल में कंप्लीट हो जाएगा B.Ed। लेकिन अगर आप इस बार चूक जाते हैं किसी कारणवश तो आप 4 साल का B.Ed के लिए इंतज़ार करेंगे। ठीक है, हम नहीं चाहते कि आप 4 साल की फिर वेट करें और दूसरे Exam जिसका समय है उनके लिए तो ठीक है, जिनके पास समय नहीं है वो इसी बार मेहनत कर लें, क्यों अब क्योंकि अब आपके पास केवल 2 हफ्ते का समय बचा हुआ है, यानी कि 2 हफ्ते से ज़्यादा अब आपके पास एंट्रेंस Exam तैयारी करने के लिए समय नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं तो हमारे कमेंट करंट की वीडियो और कुछ हमने अपने इसी चैनल पर जीएस की वीडियो रखे हैं उसे आप देख लें, या अन्य कहीं माध्यमों से आप ज़रूर तैयारी करें, क्योंकि हम आपको आग्रह करते हैं कि इस बार जो अभ्यर्थी होंगे, ये चार गुना अभ्यर्थी ज़्यादा होंगे। अगर आपको सरकारी कॉलेज चाहिए, सरकारी कॉलेज चाहिए तो आपको कड़ी स्पर्धा देनी होगी, क्योंकि एक सीट पे चार अभ्यर्थी इस बार प्रतिभाग हो रहे हैं। पिछले बार की अपेक्षा इस बार काफ़ी अधिक मात्रा में फॉर्म भी पड़े हुए हैं। जैसा आप सब जान रहे हैं कि कभी-कभी ऐसी ऐसी वैकेंसी आ जाती है शिक्षक भर्ती के लिए, जैसे कि आप सत्तर हज़ार, उनहत्तर हज़ार, अड़सठ हज़ार वैकेंसी आ रही है, तो यही चांस हो सकता है कि फिर कभी ऐसी भर्ती दोहराई जाए। ठीक है, तो इसलिए मैं आपसे सभी से आग्रह करता हूँ आप सब अभी से दो हफ्ते का वक्त बचा है, बहुत होता है। अगर आपने नहीं पढ़ा दो हफ्ते में आप काफ़ी कुछ गेन कर सकते हैं और इस दो हफ्ते में आप अचीव कर सकते हैं, B.Ed एंट्रेंस Exam को पार कर सकते हैं। ठीक है, पंद्रह अप्रैल को आप ज़रूर याद रखें। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि आप सभी के लिए जो पेपर आएगा इस बार दोस्तों, ठीक है, ये पेपर आप सभी के दो पालियों में, दो पालियों में आपका पेपर होगा। ठीक है, दो पालियों, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में आपका दो पालियों में पेपर कराया जाना है। और इसका जो एडमिट कार्ड है दोस्तों, ये आपका एडमिट कार्ड आठ अप्रैल से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि इसी हफ्ते आपका एडमिट कार्ड भी जारी हो जाएगा। ठीक है, और मैं आपको बता दूं टोटल जो आपका चार सौ, चार सौ मार्क्स का आपका पेपर कराया जाएगा B.Ed एंट्रेंस Exam. और ये चार सौ मार्क्स कैसे होगा दोस्तों, दो दो सौ अंकों का आपका बटा रहेगा, दो सौ अंक फर्स्ट शिफ्ट में और दो सौ अंक जो है आपका सेकंड शिफ्ट में दिया जाएगा। ठीक है, और इसमें फर्स्ट शिफ्ट में जो दो सौ अंक का पेपर होगा, यानी कि सौ क्वेश्चन आपके आएंगे, इसमें से जो आपका दो सौ पेपर में सौ क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। ठीक है, ये आपका, और सेकंड पाली में भी आपको दो सौ नंबर का होगा, सौ क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। पहले पाली में आपको क्या पूछेगा दोस्तों, ये आप देखिए, तो पहले पाली में अगर आप पेपर देने जाते हैं, पहले पेपर में आपका सामान्य ज्ञान रहेगा, यानी कि जीएस के कुछ क्वेश्चन पचास प्रश्न आएंगे, जीएस के पचास प्रश्न आपको दिए जाएंगे। और साथ ही साथ आपको भाषा क्षमता, ठीक है दोस्तों, भाषा क्षमता के आपके पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि टोटल आपके ओवरऑल कितने क्वेश्चन हो गए, सौ क्वेश्चन हो गए, सौ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दो नंबर का आपका दिया जा रहा है, तो आपके कितने क्वेश्चन हो गए, सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर का। इधर आपका फर्स्ट पाली हो गया, और सेकंड पाली में आपका भी इसी तरीके से है। आपके लिए जो है अभिरुचि, ठीक है, अभिरुचि और कला विज्ञान की विशेषताओं से पचास पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि पचास पचास प्रश्न से आपकी अभिरुचि कला विज्ञान की विशेषताओं के पचास प्रश्न, और इसमें आपका जो है सामान्य ज्ञान और भाषा क्षमता के पचास पचास प्रश्न। आपको टोटल जो प्रश्न की संख्या होगी वो दो सौ होगी, पूर्णांक आपका होगा चार सौ। ठीक है, चार सौ पूर्णांक होगा, इसलिए आपको <clears throat> ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि स्पर्धा इस बार ज़्यादा है।
ठीक है, नहीं तो आप फिर वही चार वर्षीय पाठ्यक्रम के पीछे पड़े रह जाएंगे। और आगे मैं थोड़ा सा और बता दूं कि इसमें आपका निगेटिव मार्किंग भी दिया जाएगा, यानी कि निगेटिव मार्किंग आपका रहेगा, तो इसलिए आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी पड़ेगी, ठीक है। और आपको आगे मैं बताऊं दोस्तों कि अगर आप आंसर की अनऑफिशियल चाहते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर भी कर दें इस वीडियो को, लाइक भी कर दें, ठीक है। और अभी से आप सभी के लिए हमारे और हमारे चैनल की तरफ से, हमारे सभी टीम की तरफ से आप सभी को परीक्षा की अग्रिम बधाई और शुभकामनाएं। आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। साथ ही साथ हमें पेपर जरूर भेजें व्हाट्सएप पे, हम आपके लिए अनऑफिशियल आंसर की हंड्रेड परसेंट सही बनाएंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।